नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री आवास घेरने का छात्रों का प्रयास असफल, कई छात्र पुलिस हिरासत में। नियोजन नीति को लेकर छात्रों का बहत्तर घंटे का महाआंदोलन के पहले दिन पुलिस की सख्ती के कारण मुख्यमंत्री आवास का घेराव नहीं हो पाया, मगर मोराबादी से जैसे जैसे कांके रोड पहुंचने में सफल रहे छात्रों ने सरकार को यह जताने में जरूर सफलता पाई है कि साठ चालीस नहीं चलता। इस दौरान मनोज यादव सहित बड़ी संख्या में छात्रों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। बता दें, नियोजन नीति को लेकर छात्रों का गुस्सा सड़कों पर देखा गया। राज्य सरकार के साठ चालीस नियोजन नीति फार्मूले के विरोध में राजधानी में छात्र मुख्यमंत्री आवास का घेराव करने आए थे। मोराबादी मैदान के समीप राज्य भर से आए युवाओं की टोली सीएम आवास की ओर मार्च करने दिन के करीब बारह बजकर चालीस मिनट निकले। मोराबादी स्थित गुरुजी शिबू सोरेन आवास के समीप लगे पुलिस बैरिकेडिंग की वजह से छात्रों और पुलिस के बीच नोकाझोंकी होती रही। अंत में छात्र नेता मनोज यादव के नेतृत्व में बड़ी संख्या में छात्रों ने दूसरे रास्ते से सीएम आवास पहुंचने की योजना बनाई। बता दें, Ranchi विश्वविद्यालय के पीछे हाथमा बस्ती होते हुए छात्र जैसे ही कांके रोड स्थित प्रेमसंस के समीप पहुंचे तो एक बार फिर पुलिस से नोकाझोंकी हुई और धक्का मुक्की भी हुई। उस समय साठ चालीस नए चलते आंदोलन की अगुवाई करने वाले जयराम महतो भी मौजूद थे। Jharkhand में बढ़ती गर्मी को लेकर येलो अलर्ट जारी। Jharkhand में बढ़ती गर्मी को देखते हुए मौसम केंद्र Ranchi ने येलो अलर्ट जारी किया है। बताया गया है कि राज्य के उत्तर पूर्वी भाग यानी देवघर, धनबाद, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहेबगंज जिले के अलावे उत्तर पश्चिमी भाग यानी पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा जिले तथा दक्षिण पूर्वी भागों में कहीं कहीं हीट वेव को देखते हुए येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं 19 अप्रैल को आंशिक बादल छाए रहने और 20 अप्रैल से गर्जन के साथ बारिश की संभावना व्यक्त की गई है। बता दें, मौसम केंद्र Ranchi की माने तो 19 अप्रैल को राज्य के पूर्वी भागों में आसमान मुख्यतः साफ रहेगा, वहीं शेष भागों में आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। Jharkhand कैबिनेट की बैठक में 20 प्रस्तावों पर लगी मुहर। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में सोमवार को कैबिनेट की बैठक में 20 प्रस्तावों पर मुहर लगी है। इसके तहत राज्य में लाह की खेती को कृषि का दर्जा देने पर सहमति दी गई। इससे लाह का न्यूनतम समर्थन मूल्य तय किया जा सकेगा। वहीं 2000 पदों पर नियुक्ति का रास्ता भी साफ हुआ है। इससे राज्य के युवाओं की उम्मीद बढ़ गई है। इसके अलावा Ranchi और जमशेदपुर में अंतर्राज्यीय बस पड़ाव के पीपीपी मोड पर विकसित करने की सहमति दी गई। इस बैठक में दिवंगत मंत्री जगरनाथ महतो के असामयिक निधन पर शोक प्रकट करते हुए इसे अपूरणीय क्षति बताया। बता दें, कैबिनेट सचिव वंदना डाडेल ने बताया है कि लाह को कृषि का दर्जा मिलने से खूंटी, गुमला, सिंहभूम, लातेहार, गढ़वा, हजारीबाग जिला समेत राज्य के 12 जिलों में करीब 5 लाख किसान परिवार को लाभ मिलेगा। लाह की खेती से जुड़े किसानों को कुल आय का 25% लाह से ही प्राप्त होता है।
नियोजन नीति पर प्रदर्शन कर रहे छात्रों पर लाठीचार्ज। नियोजन नीति के विरोध में मुख्यमंत्री आवास घेरने जाने के दौरान प्रदर्शन कर रहे छात्रों पर सोमवार को पुलिस ने लाठियां चटकाई। इसमें आधा दर्जन छात्र घायल हो गए, दो को सिर में चोटें आई है। इससे पहले पुलिस ने तैंतीस छात्रों को हिरासत में लिया है, जिन्हें शाम को छोड़ दिया गया। बता दें, नियोजन नीति के खिलाफ सोमवार को राज्य भर के छात्र मोराबादी मैदान में जुटे। यहां से उन्हें सीएम आवास घेरने जाना था, लेकिन मैदान से निकलने वाले रास्ता को सील कर दिया गया था। बावजूद छात्र प्रेमचंद चौक पहुंच गए। यहां city SP Shubhanshu Jain, traffic SP Harish Bin Jama के अलावा डीएसपी व थानेदार के साथ बड़ी संख्या में पुलिस के जवान तैनात थे। छात्रों को पुलिस ने चौक पर रोक दिया, जिसके बाद छात्रों ने यहां प्रदर्शन किया। इसी बीच पुलिस ने तैंतीस छात्रों को हिरासत में लिया और कैंप में जेल ले गई। बता दें, इसके विरोध में छात्र सड़क जाम कर नारेबाजी और प्रदर्शन करने लगे। पुलिस ने हटाने का प्रयास किया तो छात्रों ने धक्का मुक्की शुरू कर दी। इसके बाद पुलिस ने लाठियां चटकाई। तृतीय श्रेणी पदों पर होने वाली भर्ती परीक्षा की डेट जारी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने रिम्स Ranchi के अंतर्गत तृतीय श्रेणी पदों पर भर्ती के लिए होने वाली प्रतियोगिता परीक्षा 2022 की डेट जारी कर दी है। जेएसएससी की ओर से जारी नोटिस के अनुसार यह परीक्षा 29 अप्रैल 2023 को Ranchi के विभिन्न परीक्षा केंद्रों में आयोजित की जाएगी। बता दें, जेएसएससी आरटीजी सीसीई 2022 के लिए आवेदन करने वाले अभ्यर्थी कर्मचारी चयन आयोग की वेबसाइट J S S C dot N I C dot in पर जाकर पूरा नोटिस देख सकते हैं। जेएसएससी के नोटिस के अनुसार रिम्स Ranchi में तृतीय श्रेणी के पदों पर नियुक्ति हेतु प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के लिए ऑनलाइन आवेदन 22 नवंबर 2022 से 11 जनवरी 2023 तक आमंत्रित किए गए थे। Jharkhand की शिक्षा व्यवस्था भगवान भरोसे, एक शिक्षक के भरोसे चल रहे हजारों स्कूल। Jharkhand में तकरीबन सात हज़ार ऐसी सरकारी स्कूल है जहां सिर्फ एक ही टीचर हैं। सरकार की इस व्यवस्था को देखकर अब ग्रामीण क्षेत्र के अभिभावक भी आवाज़ उठाने लगे हैं। इन लोगों की मांग है कि एक स्कूल में कम से कम दो टीचर होने चाहिए और एक दिन में कम से कम चार घंटे पढ़ाई होनी चाहिए। बता दें, गरीबों के बच्चे पढ़ेंगे नहीं तो बढ़ेंगे कैसे, कैसे अपने हक के लिए आवाज़ उठा पाएंगे। बच्चे सरकारी स्कूलों में पढ़े, इसके लिए मिड डे मील की व्यवस्था की जाती है, फिर भी ढाक के तीन पात की स्थिति बनी हुई है। एकीकृत जिला सूचना प्रणाली के 2021-22 के डाटा पर नज़र डालेंगे तो यह जानकर हैरान हो जाएंगे कि इस राज्य के उनहत्तर सौ चार ऐसे सरकारी स्कूल हैं जो एक शिक्षक के भरोसे चल रहे हैं। कैबिनेट बैठक में बहाली का रास्ता साफ। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में सोमवार को कैबिनेट की बैठक हुई। इसमें बीस प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। कैबिनेट के फैसले के बाद सचिवालय लिपिक और निम्न वर्गीय लिपिक की भर्ती की अड़चन दूर हो गई है। बैठक में अन्य कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। बता दें, जिला स्तर पर होने वाली पंचायत सचिव और लोअर डिवीजन क्लर्क की बहाली का रास्ता साफ हो गया है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के नेतृत्व में हुई कैबिनेट की बैठक में इस संबंध में कार्मिक द्वारा पूर्व में निकाले गए विज्ञापन को वापस लेते हुए सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार नियुक्ति प्रक्रिया को हरी झंडी दे दी गई। कैबिनेट ने पंचायत सचिव नियुक्ति सहित 20 प्रस्तावों पर सहमति प्रदान की है। कैबिनेट सचिव वंदना डाडेल ने कैबिनेट में लिए गए फैसले की जानकारी देते हुए कहा कि पंचायत सचिव और लोअर डिवीजन क्लर्क की नियुक्ति प्रक्रिया 2017 में जेएसएससी के द्वारा शुरू की गई थी। इंटरमीडिएट स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2017 के तहत ग्रामीण विकास विभाग में पंद्रह पंचायत सचिवों और छह सौ सड़सठ निम्न वर्गीय लिपिकों की राज्य भर के समाहरणालय में नियुक्ति होनी है। हाई स्कूल शिक्षकों की नियुक्ति के लिए अंग्रेजी और अर्थशास्त्र का परिणाम जारी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक नियुक्ति परीक्षा 2016 के तहत सोमवार को अंग्रेजी और अर्थशास्त्र विषय का परिणाम जारी कर दिया है। इसमें अंग्रेजी विषय के लिए 224 और अर्थशास्त्र के लिए 248 अभ्यर्थी सफल घोषित किए गए। बता दें, अंग्रेजी विषय में अनारक्षित श्रेणी के 142, एसटी के 33, एससी के 7 और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के 27 तथा पिछड़ा वर्ग के 15 अभ्यर्थी सफल हुए हैं। ईडी ने Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन को भेजा समन, 21 अप्रैल को होंगे हाजिर। प्रवर्तन निदेशालय ने सरकारी जमीन में हेराफेरी करने के मामले में Ranchi के पूर्व डीसी छवि रंजन को समन भेजा है। आईएएस छवि रंजन को 21 अप्रैल को जोनल ऑफिस में आने को कहा गया। मालूम हो कि 13 अप्रैल को ईडी ने छवि रंजन अंचल अधिकारी मनोज कुमार सहित जमीन के कारोबार से जुड़े 18 लोगों के कुल 21 ठिकानों पर छापा मारा था। वहीं सेना के कब्जे वाले जमीन की हेराफेरी करने के आरोप में प्रदीप बागची सहित सात लोगों को गिरफ्तार किया था। गिरफ्तार सातों आरोपियों को कोर्ट ने पूछताछ के लिए चार दिनों के रिमांड पर दिया है। गिरिडीह के कपिलो पंचायत में हर सुविधा उपलब्ध। गिरिडीह जिले के कपिलो पंचायत को नानाजी देशमुख सर्वोत्तम पंचायत सतत विकास पुरस्कार दिया गया है। यह पुरस्कार देश में उत्कृष्ट कार्य करने वाले तीन ग्राम पंचायतों को दिया गया। केंद्रीय पंचायत राज मंत्री द्वारा यह पुरस्कार पंचायत के मुखिया को दिया गया। मालूम हो कि पंचायत राज मंत्रालय भारत सरकार द्वारा हर साल विकास योजनाओं के समग्र क्रियान्वयन एवं स्थानीय स्वयं शासन में पंचायती राज संस्थाओं के कार्य निष्पादन को बेहतर कार्य करने के लिए पंचायती राज संस्थाओं को पुरस्कृत किया जाता है। विभिन्न पुरस्कार की श्रेणी में से कपिलो ग्राम पंचायत द्वारा नानाजी देशमुख सर्वोत्तम पंचायत सतत विकास पुरस्कार की श्रेणी में उत्कृष्ट कार्य किया है। डीजल ऑटो चालक महासंघ ने परिवहन सचिव को सौंपा पाँच सूत्री मांग पत्र। Jharkhand प्रदेश डीजल ऑटो चालक महासंघ के प्रतिनिधि मंडल द्वारा सोमवार को पाँच सूत्री मांग पत्र परिवहन सचिव एफएफपी बिल्डिंग धुरवा Ranchi को सौंपा गया। साथ ही इनके मांग को जल्द से जल्द मानने की अपील की गई। बता दें, कार्यक्रम में मुख्य रूप से उपस्थित पदाधिकारी गण एवं ऑटो चालक मालिक प्रदेश अध्यक्ष दिनेश सोनी, प्रदेश उपाध्यक्ष रामकुमार सिंह, प्रदेश महासचिव गुड्डू श्रीवास्तव सहित कई लोग मौजूद थे। इनमें Ranchi शहर से डीजल ऑटो को हटाने से पहले सभी ऑटो मालिकों को नोटिस जारी करते हुए छह महीने का समय दिया जाए की मांग शामिल है।
मिड डे मील घोटाला मामला में वकील ने केस लड़ने से किया इनकार। मिड डे मील घोटाला में आरोपी भानु कंस्ट्रक्शन संचालक संजय कुमार तिवारी Ranchi के बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार में बंद हैं। उसे ईडी ने ही मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में जांच के लिए गिरफ्तार किया था। उनकी जमानत पर सोमवार को सुनवाई होनी थी, लेकिन उनके वकील बालाजी श्रीनिवासन ने केस लड़ने से इनकार कर दिया है। फिलहाल नए वकील के आने तक सुनवाई टली है। बता दें, अधिवक्ता बालाजी श्रीनिवासन ने केस लड़ने से क्यों इनकार किया, यह अभी स्पष्ट नहीं है। केस न लड़ने को लेकर जो चर्चा है उसके अनुसार अधिवक्ता ने ईडी के कागजात और सबूतों का अध्ययन किया है। उन्हें यह ज्ञात हो गया कि संजय कुमार तिवारी ने बड़ी जालसाजी की है। इसके बाद ही उन्होंने जालसाज की मदद करने से इनकार किया है। जमीन घोटाले में ईडी के खुलासे से लोगों का पुलिस से उठा विश्वास। Ranchi में जमीन घोटाले में जालसाजी के बड़े नेटवर्क का खुलासा करने वाले ईडी के दफ्तर में अब शिकायतों की झड़ी लग गई है। हाल के दिनों में हुई ईडी की कार्रवाई के बाद लोगों का Jharkhand पुलिस से विश्वास उठने लगा है। हालात ऐसे है कि ईडी के दफ्तर में Ranchi सहित राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में हुए जमीन घोटाले मामले में शिकायतें पहुंचने लगी। सोमवार को भी करीब दर्जन भर लोग अपनी अपनी शिकायत लेकर ईडी के दफ्तर में पहुंचे थे। अब ईडी उन सभी शिकायतों पर Jharkhand पुलिस मुख्यालय से जानकारी मांगेगी। इसके बाद ही आगे की कार्रवाई होगी। बोकारो में मंदिरों को लगातार बनाया जा रहा निशाना। माराफारी इलाके में लगातार तीसरे दिन चोरों और असामाजिक तत्वों ने एक शिव मंदिर को निशाना बनाया है। ऋतुडीह शिव मंदिर के दान पेटी को चोरों ने तोड़ पेटी में रखे नकदी पर अपना हाथ साफ कर दिया। बता दें, हाईवे किनारे हुई इस चोरी की घटना ने पुलिस की सुरक्षा व्यवस्था पर एक फिर से प्रश्न चिन्ह खड़ा कर दिया है। इसके पहले शनिवार को माराफारी इलाके के कसियाटांड़ में असामाजिक तत्वों ने शिवलिंग और बजरंगबली की मूर्ति को क्षतिग्रस्त कर दिया था। Jharkhand कांग्रेस जल्द चलाएगी आ अब लौट चले कार्यक्रम। Jharkhand में कांग्रेस पार्टी अपने पुराने नेताओं की घर वापसी का अभियान शुरू करने जा रही है। Jharkhand कांग्रेस ने इस अभियान का नाम आ अब लौट चले दिया है। कांग्रेस को उम्मीद है कि इस अभियान से राज्य में कांग्रेस मजबूत होगी और राज्य में फिरका परस्त ताकतों को कमजोर करने में मदद मिलेगी। बता दें, Jharkhand कांग्रेस विधायक दल के नेता सह ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि दरअसल जय भारत सत्याग्रह यात्रा के दौरान अलग अलग जिले में अब तक कई को वहां से कई पुराने कांग्रेस नेताओं ने घर वापसी का आग्रह किया था। मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि चूंकि सत्याग्रह राजनीतिक कार्यक्रम नहीं था, ऐसे में सत्याग्रह के मंच का इस्तेमाल किसी नेता की पुनर्वासी के लिए नहीं किया जा सकता था। धन्यवाद।